मृत्यू के बाद आपका पुनर्जन्म होगा या नहीं, जानिये नारत पुरान का अध्भुत रहस्य. आज की वीडियो में हम नारत पुरान का अध्भुत रहस्य बताएंगे जिसमें जानेंगे की मृत्यू के बाद आपका पुनर्जन्म होगा या नहीं. हमारे शास्त्रों में मनुष्य के जीवन मृत्यू के बारे में बहुत सी बात लिखी गई है जिन में से कुछ बाते आज हम आपको बताते हैं शास्त्रों में लिखा गया है कि मनुष्य को कुछ ऐसे कार्य करने चाहिए जिससे उसे दुबारा जन नहीं लेना पड़ता है मनुष्य को अपने जीवन में कभी भी किसी भी पराईस्त्री की और बुरी नजर से नहीं देखना चाहिए तथा हर व्यक्ति को गाय की सेवा करनी चाहिए जिससे वह भगवान विश्नु की कृपा से वैकुंठ लोप में जाता है और जन मृत्यू के बंदन से मुक्त हो जाता है इसके अलावा मनुष्य को अपने जीवन में भगवान विश्नु को रोजाना तुलसी का पत्ता चड़ा कर इनकी पूजा अर्चना करता है तो भगवान विश्नु उसे अपने लोप में निवास स्थान प्रदान करती है और वह मनुष्य जन मरन से मुक्त हो जाता है जब कोई भी व्यक्ती जिन जिन वस्तूओं को पाने की चाहत रखता है अगर वह व्यक्ती उनको अपने मन प्रेम से दान देता है तो उसे नारत पुरान के अनुसार मुक्ष की प्राप्ती होगी मनुष्य को कभी भी अपने आप पर घमंड नहीं करना चाहिए और अपने जीवन में कभी भी किसी का बुरा नहीं करना चाहिए दुसरों की मदद करनी चाहिए नारत पुरान में बताया गया है कि एकादशी के दिन भगवान विश्नु को जब कोई व्यक्ती सुगंधित फूलों से पूजा करता है तो वह कई जन्मों के पापों के बंधन से मुक्त हो जाता है और हमेशा उस पर भगवान की कृपा बनी रहती है